Hello friends, welcome to my channel. आज मैंने फिर से आप लोगों के लिए एक नया स्टोरी लेकर आया हूँ जिसका टाइटल है the crane and the crab. तो क्रेन का मतलब क्या होता है? क्रेन का मतलब होता है केकड़ा, सॉरी सारस। क्या? सारस। एंड मतलब और, द क्रैब माने केकड़ा। सारस और केकड़ा का यह स्टोरी है। चलिए इसको पढ़ते हुए हम लोग ग्रामर सीखते हैं, उसके बाद वर्ड मीनिंग्स को, साथ ही साथ इंग्लिश को भी सीखेंगे। चलिए, तो क्या बोला जा रहा है? इट वॉज पीक समर। अब पीक समर का मतलब क्या है? मतलब चरम गर्मी। चरम गर्मी बोले तो बहुत तेज गर्मी, ठीक है। तो इट वॉज पीक समर, यह चरम गर्मी का मौसम था, ठीक है। वाटर इन मैनी लेक्स, पानी बहुत सारे झील में। देखिए वाटर माने पानी, मैनी लेक्स माने बहुत सारे झीलें, तो पानी बहुत सारे झीलों में, इन मतलब में, हैड ड्राइड, हैड ड्राइड सूख चुका था। पास्ट का perfect tense, had dried, D R Y dry का वर्ब थ्री है ड्राइड, सूख चुका था। अब क्या बोल रहा है? Animals, animals in the forest, animals in the forest, जानवर, देखिए जंगलों में जानवरों, हाँ, एनिमल्स इन द फॉरेस्ट, जानवर जंगलों में, हाँ, नियर द लेक, जो कि किसके नज़दीक था? तो झील के नज़दीक था। स्टार्टेड शुरू कर दिया, टू रिलोकेट स्थानांतरण करना, रिलोकेट मतलब स्थानांतरण करना, स्थानांतरण मतलब एक जगह से दूसरी जगह जाना, ठीक है। तो जंगल में जो जानवर थे, नियर द माने नज़दीक, नियर मतलब नज़दीक, द लेक झील के नज़दीक, स्टार्टेड शुरू कर दिया, टू रिलोकेट स्थानांतरण करना। दे वेंट वे लोग गया। अब देखिए जी म, जी ओ मने गो, गो मने जाना, वेंट मने गया, तो वे लोग गया इन सर्च ऑफ प्लेसेस, किस, किसके खोज में? इन सर्च ऑफ प्लेसेस, जगह के खोज में। सर्च माने होता है खोजना, प्लेसेस माने जगह, तो जगहों, देखिए प्लेसेस लगा दिया था, जगह नहीं जगहों, जगहों के खोज में गया। विथ मोर वाटर, ज़्यादा पानी वाला जगह, ठीक है, मोर वाटर माने ज़्यादा पानी वाला जगह के खोज में गया। अब एक क्रैब, एक केकड़ा वॉज वरीड, देखिए एक क्रैब वॉज वरीड, एक जो केकड़ा था चिंतित था, वॉज वरीड चिंतित था, worried W O double R Y, worry का वर्ब थ्री है वरीड, चिंतित था। अबाउट इट्स फ्यूचर, क्यों? तो अपने फ्यूचर के बारे में, भविष्य के बारे में, फ्यूचर माने भविष्य, अबाउट माने के बारे में, तो भविष्य के बारे में वह वरीड था, चिंतित था। क्योंकि वो देखिए वाइल माने होता है जबकि, while birds can fly off, birds माने हो गया चिड़िया, तो पक्षी, यहाँ देखिए पक्षी, बर्ड्स माने पक्षी बोल लिया, कैन माने सकना, ठीक है। तो जो चिड़िया होती है, चिड़िया तो उड़ सकती है, कैन फ्लाई ऑफ उड़ सकती है। एनिमल्स, एनिमल्स जानवर, तो animals can run off, animals can run off, जानवर तो दौड़ सकता है, कैन रन ऑफ दौड़ सकता है।
द क्रैब वाज, और वो जो केकड़ा था, द क्रैब वाज अनॉयड, क्या था? परेशान था, बेचैन, ठीक है। द क्रैब वाज अनॉयड, परेशान था, अनॉयड दैट कि ही कुड नॉट, वह ही कुड नॉट, अब देखिए ही वह कुड नॉट नहीं सकता था, कुड नॉट नहीं सकता था, गेट आउट बाहर आना, ऑफ द लेक तो झील के, ठीक है। वह एनॉयड था माने परेशान था कि वह पानी, देखिए गेट आउट माने बाहर आना, ऑफ द लेक झील के, तो झील के बाहर वह नहीं आ सकता था, कुड नॉट सकता था, कैन का पास्ट फॉर्म है कुड, एंड सर्वाइव और जीवित भी नहीं रह सकता था, ठीक है। टिल जब तक, ही सर्च्ड जब तक वो खोजता है, सर्च माना देखिए सर्च माना होता है खोजना, और यहाँ पर वर्ब टू यूज हुआ है, तो क्या बोल रहा है कि वो पानी से, झील से बाहर भी नहीं जा सकता था और नहीं तो वो बच सकता था। अब क्यों? क्योंकि जब खोजेगा तभी तो बचेगा, वही बोल रहा है टिल मतलब जब तक, ही सर्च्ड खोजता, अनदर लेक दूसरा झील, अनदर माने दूसरा, लेक माने झील, टू लिव इन रहने के लिए, टू लिव इन रहने के लिए। तो चलिए अब आगे देखते हैं फिर। एक क्रेन मतलब एक सारस, फ्ल्यू, देखिए फ्ल्यू माने उड़ा, टू द लेक झील के लिए, इन सर्च ऑफ फूड किसके खोज में, तो पानी के भोजन के खोज में। अब देखिए F L Y fly, fly का पास्ट फॉर्म है फ्ल्यू, उड़ा झील में किसके खोज में, तो भोजन के खोज में। सी न्यू वह जानता था, सी न्यू वह जानता था, देखिए पास्ट फॉर्म है के एन ओ डब्ल्यू नाउ का पास्ट फॉर्म न्यू, वह जानता था दैट कि द लेक वॉज जो झील था फास्ट ड्राइंग मतलब बहुत तेजी से सूख रहा था, फास्ट मैंने तेजी, ड्राइंग मैंने सूखना, ये वर्ब फोर है ड्राई का, तो बहुत जो झील था एकदम तेजी से ड्राई हो रहा था, सूख रहा था। शी वाज होपिंग वह उम्मीद कर रही थी, होप माने उम्मीद करना, होपिंग यहाँ पास्ट फॉर्म, यहाँ पर देखिए पास्ट कंटिन्यूअस है। शी वाज होपिंग वह उम्मीद कर रही थी, टू गेट पाना, ए नाइस कैच माने अच्छा शिकार, कैच मतलब यहाँ क्या हुआ शिकार, नाइस माने अच्छा, तो क्या कि वो क्या उम्मीद कर रही थी एक अच्छा शिकार देर वहां पर, ठीक है। अब देखिए क्या हुआ, ही साव उसने दे, सी साव उसने देखा, द सोरो फील्ड क्रैब, सोरो मतलब होता है दुख, फील्ड माने भरा हुआ, क्रैब माने के केकड़ा, तो क्या देखा दुख भरा हुआ केकड़ा, सीटेड बैठा था, ऑन ए रॉक किसमें तो एक चट्टान पर, एंड और वीपिंग रो रहा था, वीप माने रोना, उसी का वर्ब फोर यूज हुआ वीपिंग। द क्रेन वो जो सारस था, कैम माने आया, C O M, C O M E come माने आना, C A M E came माने आया, नियर नजदीक, द क्रैब तो किसका नजदीक आया, वो केकड़ा के नजदीक आया, एंड आस्क्ड और पूछा, वाई आर यू क्राइंग तुम क्यों रो रहे हो फ्रेंड, तुम क्यों रो रहे हो फ्रेंड, ठीक है मतलब दोस्त। देखिए ये भी यूज हुआ है कंटिन्यूअस का प्रेजेंट में, बल्कि ये क्वेश्चन वाला यूज हुआ है। हम्म अब देखिए द क्रैब रिप्लाइड, तो जवाब दिया केकड़ा ने, इन ए सैड वॉइस, बहुत ही दुख भरी आवाज में, दुख भरी आवाज में। द लेक इज ड्राइंग, झील सूख रहा है, झील सूख रहा है। केकड़ा ने क्या बोला? झील सूख रहा है। एंड और द फिश, मछलियाँ, आर ऑल डाइंग, सभी के सभी मर रहे हैं। आर ऑल डाइंग, सभी के सभी मर रहे हैं। ये भी यूज हुआ है फ्यूचर, यहाँ पर ये प्रेजेंट कंटिन्यूअस का, ठीक है। आई एम वरीड, मैं चिंतित हूँ। आई एम वरीड, मैं चिंतित हूँ, ठीक है। अबाउट आवर फ्यूचर, ये सिंपल सेंटेंस है, हमारे भविष्य के बारे में। अबाउट माने के बारे में, आवर फ्यूचर मतलब हमारा भविष्य, तो हमारे भविष्य के बारे में मैं चिंतित हूँ। तो अब आगे के लिए बने रहिए तुरंत। हाँ, तो अब यहाँ से हमारा स्टोरी फिर से स्टार्ट होता है। द क्रेन सेड, किसने बोला? तो केकड़ा ने बोला। क्रेन, सॉरी क्रेन मतलब होता है सारस, सारस ने बोला इन ए केयरिंग वॉइस, किस वॉइस में? केयरिंग मतलब बोले तो परवाह वाली आवाज में, केयरिंग, हम्म, परवाह वाली आवाज में, caring voice. Come with me, आओ मेरे साथ, टू द लेक, झील में, आई लिव इन, जहाँ मैं रहता हूँ, आई मैंने मैं, लिव इन रहता हूँ, ठीक है। तो आओ मेरे साथ झील में जहाँ मैं रहता हूँ। देयर इज ए, वहाँ है, देयर इज वहाँ है, प्लेंटी ऑफ वाटर, प्लेंटी माने बहुत सारा, वाटर माने पानी, तो वहाँ बहुत सारा पानी है। और द क्रैब, और जो केकड़ा था, अग्रीड मान गया, अग्री माने मानना, अग्रीड माने मान गया, हैप्पीली खुशी से। द क्रेन मतलब सारस, कैरीड द क्रैब माने ढोवा या फिर ले, ले गया, ठीक है। तो क्या बोल रहा है कि द क्रेन सारस ने कैरीड ले गया द क्रैब मतलब केकड़ा को, C A double R Y carry माने ढोना, ठीक है, या फिर ले जाना, और उसी का पास्ट फॉर्म कैरीड, ले गया या फिर ढोया केकड़ा को, ऑन हर बैक अपने पीठ पर, ऑन हर बैक अपने पीठ पर, एंड और स्टार्टेड ऑफ मतलब विदा हो गया, स्टार्टेड ऑफ माने विदा हो गया, टू हर होम उसके घर के लिए, ठीक है। तो के, स-, सारस ने केकड़ा को कैरीड किया कहाँ पे? अपने पीठ में, मैंने ढोया लिया कहाँ? पीठ पे, और अपने स्टार्टेड ऑफ मैंने विदा हो गया अपने घर के लिए, ठीक है। अब चलिए यहाँ द क्रैब और वो जो केकड़ा था वॉज सीइंग देख रहा था, सी माने देखना, वर्ब फोर यूज हुआ आई एन जी सीइंग, और वो जो केकड़ा था देख रहा था न्यू प्लेसेस नई जगहों को, फ्रॉम द क्रेन्स बैक माने क्रेन्स बैक ये एपोस्ट्रोफी एस रहे तो के, ए, सारस के पीठ से, सारस के पीठ से वह नई जगहों को देख रहा था। वी हम लोग, आर ऑलमोस्ट होम, ऑलमोस्ट माने लगभग लगभग, ठीक है। तो वी आर हम लोग लगभग लगभग घर पहुँच चुके हैं, होम माने घर, सेड द क्रेन किसने बोला? तो ये सारस ने बोला। द क्रैब और वो जो केकड़ा था लुक्ड देखा, लुक माने देखना, लुक्ड देखा, केकड़ा ने देखा, डाउन नीचे, हम्म, हॉपिंग, To see water filled lake. अब देखिए नीचे देखा तो क्या होप कर रही थी, होपिंग उम्मीद कर रही थी, टू सी देखने का, वाटर पानी, फील्ड लेक माने पानी से भरा हुआ झर, झील, पानी से भरा हुआ झील, ये उम्मीद करके वो नीचे देख रही थी। इंस्टीड उसके बजाय उसने क्या देखा, इंस्टीड उसके बजाय ही सा उसने देखा, देखिए एस डबल ई सी मने सा, देखना, उसी का पास्ट फॉर्म सा, उसने देखा हिप्स मतलब ढेर, हिप्स मतलब ढेर, ऑफ बोन्स तो हड्डियों के ढेर, स्पिल्ड ऑल ओवर। अब देखिए स्पिल्ड माना बिखरा हुआ, स्पिल्ड मतलब बिखरा हुआ, तो हड्डियों के ढेर बिखरा हुआ तो ऑल ओवर इधर उधर, हाँ पूरी जगह पे, ऑल ओवर मतलब पूरी जगह उस आसपास में। द क्रैब और जो केकड़ा था, अंडरस्टूड समझ गया, अंडरस्टैंड का पास्ट फॉर्म अंडरस्टूड समझ गया, दैट की द क्रेन हैड किल्ड, जो सारस था, हैड किल्ड मार चुका था, पास्ट कंटिन्यूअस, हैड किल्ड मार चुका था, मैनी फिश बहुत सारे मछली, एंड और क्रैब्स केकड़ा, लाइक हिम मेरे जैसा, लाइक हिम मतलब उसके जैसा या फिर मेरे जैसा मतलब केकड़ा के जैसा, लाइक हिम केकड़ा के जैसा, अर्लियर पहले मार चुका था बहुत सारे मछलियों को और केकड़ा को उसके जैसा बहुत पहले, ठीक है। ही वह इमीडिएटली तुरंत या फिर फौरन, ग्रैब्ड, ग्रैब माने होता है लपका, लपकना, और ग्रैब्ड माने लपका, वह फौरन लपका, ग्रैब्ड लपका, द क्रेन्स नेक किसका, तो सारस का गला, सारस का गला, क्रेन्स नेक सारस का गला, विथ हिज क्लाउज अपने पंजों से, क्लाउज माने पंजा होता है, ठीक है, तो अपने पंजों से पकड़ा, एंड और स्ट्रंगल्ड, स्ट्रंगल्ड मतलब होता है गला, स्ट्रंगल मतलब गला घोटना, ठीक है, गला घोटना। तो क्या किया, एकदम इमीडिएटली मतलब जल्दी से उसके गला को लपका, क्रेन्स नेक मतलब सारस के गला को, विथ हिज क्लाव अपने पंजों से, एंड और स्ट्रेंगल्ड गला घोट दिया उसको, हर टू डेथ एकदम गला घोट कर मार दिया, टू डेथ गला घोट कर मार दिया, ठीक है। समहाउ किसी तरह, ही मैनेज्ड वह सफल रहा, ही मैनेज्ड वह सफल रहा, टू एस्केप बचने का, टू ए नियर बाय झील नज़दीकी, नियर बाय माने होता है नज़दीकी, लेक माने झील, तो किसी तरह वह सफल रहा बचने में, टू ए नियर बाय लेक नज़दीकी झील में, ठीक है। तो मोरल ऑफ द स्टोरी क्या है, presence of mind, presence of mind मतलब दिमाग का कह सकते हो उपस्थिति, पेज ऑफ काम आता है। किसी भी समय अगर आपका प्रेजेंस ऑफ माइंड बना रहे तो आप उसमें बढ़िया सफल होता है। तो थैंक यू जब तक के लिए, बाय, टेक केयर, और आगे के लिए मिलिए नेक्स्ट वीडियो में।